Hello everyone, welcome to Aparna's kitchen. मैं हूं अपर्णा। आज मैं लाई हूं काले चने की नई रेसिपी।
और देखिए यहाँ पे मैंने ये चने भिगो के ले लिए हैं। और अगर आपको सुबह बनाना है तो चने आप शाम को भिगो दीजिए, और जब भी आप बना रहे हैं उससे सात आठ घंटे पहले चने भिगो दीजिए, अच्छे से भीग जाएंगे चने। तो, तो देखिए चने मैंने भिगो के लिए हैं और इनका मैंने पानी निकाल दिया है और अच्छे से मैंने इन्हें तीन से चार पानी में धुल लिया है। और अब मैंने एक इन्हें छलनी में रख लिया है। अब एक लिया है मैंने कुकर, चनों को डाल देंगे कुकर में। तो यहाँ पे मैंने एक कप चने लिए थे, तो ये भीग के फूल गए हैं। तो अब हम यहाँ इसमें पानी ऐड करेंगे। पानी चने से थोड़ा सा ऊपर रहना चाहिए, इतना आप पानी ऐड करें। और इसमें ऐड कर देंगे अब खाने वाला सोडा, एक से दो पिंच बेकिंग सोडा जिसको बोलते हैं, मीठा सोडा, वही इसमें ऐड करना है। अब इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे। तो नमक आप यहाँ पे थोड़ा ही ऐड करें। तो अब यहाँ पे हम इसकी लिड बंद कर देंगे और अब हम इसे गैस पे चढ़ा देंगे। तो चनों को हमें बॉयल करना है, तो चलिए इसको बॉयल करते हैं। और अब यहाँ पे हम चार से पाँच सीटी आने तक बॉयल करेंगे। तो देखिए पाँच सीटी आ चुकी हैं, कुकर भी हमारा ठंडा हो चुका है। तो अब हम चनों को चेक करते हैं। और चने का पानी आप चाहें तो ये फेंक सकते हैं, नहीं तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसका जो पानी है बहुत ही अच्छा होता है। इसमें आप नमक मिक्स करके और नींबू का जूस मिक्स करें और इसे आप पी सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चने हमारे अच्छे से मैश हो रहे हैं, इसका मतलब चने अच्छे से कुक हो गए हैं। तो चने का पानी मैंने निकाल दिया है। अब यहाँ पे हम इसका मसाला बनाएंगे। तो यहाँ पे अब डाल देंगे चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही डाल देंगे इसमें थोड़ा सा चिली पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर। तो मसाले आप अपने हिसाब से इसमें डाल सकते हैं, जैसे ही आपने चने लिए हैं उसी हिसाब से आप यहाँ पे मसाले कम ज़्यादा कर सकते हैं। और अब इन्हें मिक्स कर दिया है देखिए। तो अब मैंने एक कढ़ाई ले ली है, गैस पे चढ़ा दी है। और अब हम इसमें डाल देंगे ऑयल। आप यहाँ पे घी भी डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ चम्मच ऑयल डाला है। ऑयल जैसे ही गर्म होता है हम डाल देंगे इसमें जीरा, चौथाई छोटा चम्मच। तो जीरा को क्रैकल होने देते हैं। तो देखिए जीरा हमारा चटक गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे हींग। तो हींग का टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है चने में। और यहाँ पे मैंने हींग ऐड कर दी है। हींग को थोड़ा सा फ्राई होने देते हैं। तो हींग जैसे ही फ्राई हो जाए हम यहाँ पे अपने मसाले ऐड करेंगे और मसालों को भून लेते हैं अच्छे से। तो हीट को यहाँ पे लो टू मीडियम रखिए और मसालों को अच्छे से भून लीजिए। आप चाहें तो आप यहाँ पे हल्दी का यूज़ ना करें, अगर आपको पसंद है तो आप यहाँ पे हल्दी यूज़ कर सकते हैं। मैंने तो हल्दी इसमें ऐड की है। और मसाले हमारे भुन चुके हैं। अब हम इसमें चने ऐड कर देंगे।
मसाले और चने को अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो अभी हमें यहाँ पे और भी मसाले इसमें मिक्स करने हैं। तो देखिए चने और मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब हम डाल देंगे यहाँ पे नमक। तो नमक आप यहाँ पे कम ही डालिएगा क्योंकि बॉयल करने में भी नमक का यूज़ किया है। तो यहाँ पे जो हमारे चने हैं बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं इस तरह से। आप डाल देंगे इसमें थोड़ा सा आमचूर पाउडर, और आप चाहें तो आप यहाँ पे जीरा पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अब चने को अच्छे से मिक्स कर देंगे सारे मसालों के साथ। तो अब हम इन्हें इसी तरह से थोड़ी देर के लिए कुक करेंगे क्योंकि मसाले हमारे अच्छे से कुक हो जाने चाहिए। तो अब हम इन्हें खुला ही पकाएंगे एक मिनट के लिए इसी तरह से चलाते हुए। तो देखिए एक मिनट हो चुका है। अब हम यहाँ पे इसमें थोड़ी सी चीनी ऐड करेंगे, आधा छोटा चम्मच, और इन्हें अब हम फिर से पका लेंगे एक मिनट के लिए इसी तरह से चलाते हुए। फ्रेंड्स, इस तरह से माता के भोग के लिए आप चने बना सकते हैं। अष्टमी या फिर नवमी को इस तरह से चने बनाए जाते हैं, साथ में हलवा भी बनाएंगे हम। तो देखिए हमारे चने अच्छे से पक चुके हैं। अब हम इन्हें गैस से हटा लेते हैं। और अब मैंने पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। पानी भी हमारा गर्म हो चुका है, बॉयल आ चुका है पानी में, तो पानी को हमने हटा लिया है। अब मैंने कढ़ाई रख दी है। कढ़ाई में हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच घी। तो देखिए यहाँ पे घी के साथ बनाएंगे हलवा। उसी चम्मच से मैं ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच आटा। तो यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा लिया है। अब मैं साथ में इसमें ऐड कर दूँगी एक चम्मच सूजी, क्योंकि सूजी ऐड करने से जो हमारा हलवा है बहुत ही अच्छा बनता है। आप चाहें तो आप सूजी का भी बना सकते हैं, बट इस तरह से बनाएंगे तो हलवा बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। तो अब हम इसे इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। देखिए लो हीट पे हमने इसे फ्राई किया है और इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है। तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारा बॉयल किया हुआ पानी। तो पानी आप यहाँ पे बॉयल ही लें, ठंडे पानी का यूज़ ना करें। तो आप इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जब आप इस तरह से हलवा बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा बनता है। और आप चाहें तो आप यहाँ पे दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें चीनी और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस तरह से हलवा बनाएंगे तो बहुत ही जल्दी बन जाता है हलवा। तो देखिए इस तरह से इसको मिक्स कर दिया है मैंने। और देखिए कढ़ाई को छोड़ने लगा है हलवा। और अब हम इसमें डाल देंगे नट्स। तो आप यहाँ पे काजू बादाम जो भी आप डालना चाहें डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। और हमारा हलवा भी देखिए तैयार हो चुका है। अब हम इसे गैस से हटा लेते हैं। और इधर हमारा हलवा भी तैयार है और इधर हमारे जो चने हैं वो भी तैयार हैं। देखिए अब हम इन्हें सर्व करेंगे। तो हम इन्हें इस तरह से सर्व कर लेते हैं। देखिए कितना स्वादिष्ट हमारा हलवा बनके तैयार हुआ है और बहुत ही कम टाइम में। तो अब हम इसे सर्व करेंगे किसी दूसरे बर्तन में, अच्छी सी प्लेट में। और अब इसकी गार्निश करेंगे चॉप बादाम से।
तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप हलवा और चने बना सकते हैं माता के भोग के लिए। भंडारे वाले चने और हलवा बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। तो इस तरह से आप भी बनाइए बहुत ही कम टाइम में भंडारे वाले हलवा और चने। और कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, see you soon, bye bye.